नमस्कार दोस्तों, मैं Ashish antil फिर से हाजिर हो गया हूं अपनी geography की सीरीज को लेकर आते हुए, जो कि ऐसी सीरीज मैंने स्टार्ट करी है हर एग्जाम में, चाहे वो कंपटीशन का हो, चाहे स्कूल का हो, स्कूल का हो चाहे कॉलेज का हो, कॉलेज का हो चाहे तुम्हारे मास्टर्स का हो, किसी भी एग्जाम में जहां पर भी geography से रिलेटेड या फिर जिंदगी का जिंदगी का ज्ञान भी क्यों ना हो, जहां पर भी आप लोगों को ऐसा लगेगा कि हाँ ये हमारे आस पड़ोस की चीजें क्या होती है, वो सारी चीजें मैं सिखाऊंगा आप लोगों को, पेपर के हिसाब से भी और जीवन के ज्ञान के हिसाब से भी। ये दोनों मुद्दों के हिसाब से मैं आप लोगों को लेकर चलूंगा अपनी सीरीज में। मैं Ashish antil अपने इस चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। नमस्कार, कैसे हो आप लोग? हैं मरिए, नमस्कार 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 नमस्कार, सभी को नमस्कार। वैसे आप लोग पीछे डायग्राम से देख गए होंगे और वैसे थंबनेल भी समझ गए होंगे आज का हमारा मुद्दा क्या है, सौरमंडल का परिचय। तो सौरमंडल के परिचय में ये दुनिया घूमती घूमती तो नजर आनी चाहिए ना कि कैसे क्या सब कुछ घूम रहा है। Good evening, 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 very very good evening. कैसे हो आप लोग बताइए। थोड़ा जल्दी जुड़ जाया करे, जब भी अपना टाइम सेट कर दिया करे, क्योंकि सात बजे मैं यहां पर आ ही जाता हूं। सात बजकर एक मिनट या डेढ़ मिनट पर मैं अपनी क्लास शुरू करता ही करता हूं। आज थोड़ा सा नेटवर्क में कोई इशू लग रहा था, इसलिए इसलिए मैं थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा सा लेट हो गया। ओके ओके, मुझे लग रहा है यहाँ पर वो ठीक नहीं आ रहा होगा, चलो फिर भी देखते हैं कौन कौन कहां कहां से जुड़े हो। एक बार कमेंट कीजिए अपने कमेंट बॉक्स पर, स्टेट का, राज्य का नाम कमेंट कीजिएगा, फिर मैं अपनी क्लास को आगे बढ़ाता हूं। जल्दी बताइए कौन कौन कहां से जुड़ा है, देखे तो सही हम किससे बात कर रहे हैं। ओह, कोलकाता, पश्चिम बंगाल, मुरादाबाद, उत्तर प्रदेश है, ओके, पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, रोहतक, ओए झांसी, ओह बहुत आगे तक चले गए, मेरे को तो दिखाई भी नहीं दे रहा। पश्चिम बंगाल, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, कर्नाटका, बिहार, बिहार, तमिलनाडु, सोनीपत, उत्तर प्रदेश, झारखंड, बहुत सारी जगह पर। लेकिन मेरे को रिंकू, चलो बहुत अच्छे, सियालकोट, सियालकोट, अच्छा सियालकोट, सियालकोट, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, तो बेहतर है। उम्मीद करता हूं आप लोगों को मेरी क्लासेस पसंद आ रही होगी। ए, उसी सीरीज को मैं अब आगे बढ़ाऊंगा, सौरमंडल के बारे में बात करूंगा। मेरे पीछे जैसे कि आप लोग देख रहे होंगे, सूरज के चारों तरफ कुछ ग्रह घूम रहे हैं। घूमने दो इनको भी, घूमते घूमते देखेंगे कैसे कर क्या क्या क्वेश्चन यहां पर बन सकता है। आसनसोल, महाराष्ट्र, बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। तो शुरू करें दोस्तों अपनी क्लास को।
रोमन महाराष्ट्र। मेरी क्लासेस आपको अच्छी लग रही होगी, उम्मीद करता हूं अच्छी लगे तो लाइक भी करना है और लोगों को बताना भी है इस क्लास के बारे में, ताकि वो भी मेरे से जुड़ सके और मेरे से लाइव रूबरू हो सके और मैं उनसे भी बात कर सकूं और तुमसे भी बात कर सकूं और साथ साथ में अपने टॉपिक भी क्लियर कर सकूं। ठीक है, हाँ, बेंगलोर बेंगलोर बेंगलोर, क्या बात है, क्या बात है। वैसे ओके, फर्स्ट डे है किसका? विजय सिंघानिया का फर्स्ट डे है। अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। सियालकोट, हाँ मैं ये सोच रहा सियालकोट है कहाँ? पाकिस्तान। <laughs> आलम, अच्छा सियालकोट, मैं सोच रहा कहाँ है सियालकोट, पाकिस्तान, याद आ गया पाकिस्तान। ठीक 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 ठीक, ग्रेट ग्रेट। नेपाल से भी है, नेपाल से है, झाबुआ जिला मध्य प्रदेश से geography जी के, क्या बात है, क्या बात है। लेकिन है ना मुझे, चलो दोस्तों शुरू करते हैं जी। चीनू, मैं तुम्हारे को भी समझ गया फर्स्ट डे है, उम्मीद करता हूं अंतिम क्लास तक तुम लोग बने रहोगे। यहां पर हम देखते हैं किस प्रकार से हमारे से क्वेश्चन बनते हैं। सौरमंडल की बात करेंगे और मैं आज क्लास में शुरुआत में ही मैं आपको बता देना चाहता हूं, मैं लगभग लगभग साढ़े सात सौ, जी हां साढ़े सात सौ से भी ज्यादा क्वेश्चन आप लोगों को याद कराने वाला हूं आज की क्लास में। सर मजाक कर रहे हो क्या? तुम्हें लगता है मैंने कभी मजाक किया तुम्हारे साथ? नहीं, मजाक नहीं करूंगा, लेकिन हां ये मेरा दावा है, लगभग लगभग साढ़े सात सौ से ज्यादा क्वेश्चन आज तुम्हारे को उंगलियों पर उंगलियों पर याद करा के भेजूंगा। कैसे, वो मेरे पे छोड़ दो। शुरू करते हैं अपनी क्लास को, ठीक है, शुरू करते हैं अपनी क्लास को। देखिए दोस्तों, ये हमारा सौरमंडल है, हम लोग जानते हैं। वैसे तो घूमता वैसे जैसे कि मैं आप लोगों को दिखा रहा था, कैसे, जैसे ऐसे, ठीक है। लेकिन अगर हम ऐसे ग्रहों को याद करने लग गए तो जाहिर सी बात है हमसे नहीं हो पाएगा। ये बड़ा सा ग्रह आपको कौन सा दिखाई दे रहा है? ये जुपिटर, बृहस्पति। ये रिंग वाला, रिंग वाला ग्रह कौन सा दिखाई दे रहा है? शनि, सैटर्न, सैटर्न। हमारी पृथ्वी को भी तुम ढूंढ निकालोगे, ये रही, ये हमारी पृथ्वी। तो ये सभी के सभी ग्रह हमारे सूरज के चारों तरफ घूमते हैं, उसी को सौरमंडल बोलते हैं। हालांकि सौरमंडल कहते किसको है? वो सिर्फ ग्रह नहीं, वो हर वस्तु जो हमारे सूरज के चारों तरफ घूम रही है, वो सब की सब, छोटे से छोटा पत्थर, चाहे वो एक सेंटीमीटर का हो या बड़े से बड़ा, बड़े से बड़ा कोई ग्रह हो, जैसे बृहस्पति, हजारों किलोमीटर का डायमीटर, किसी का भी क्यों ना हो, वो छोटे से छोटा एक सेंटीमीटर से लेकर वो बड़े से बड़ा लाखों किलोमीटर तक, जो भी वस्तु हमारे सूरज के चारों तरफ घूमती है वो सौरमंडल परिवार का हिस्सा कहलाती है। इतनी सी डेफिनेशन है। मतलब अगर तुमसे कोई पूछ ले सौर मंडल, solar system क्या है, वो हर वस्तु जो सूरज के चारों तरफ घूमती है, किसी भी शेप में, किसी भी रास्ते पर, चाहे वो गोलाकार हो, चाहे वो अंडाकार हो, किसी भी तरीके से, चाहे वो वस्तु गोल हो, चाहे वो वस्तु इरेगुलर हो जिसकी कोई आकृति ना हो, हर वो वस्तु जो सूरज के चारों तरफ घूमती है वो सौरमंडल में कहलाती है। वही सौरमंडल है सूरज का परिवार, सूरज का परिवार, जिसमें आप लोगों ने सिर्फ ग्रह सुने होंगे, लेकिन मैं ग्रह नहीं, प्लेनेट नहीं, बहुत सारी और भी बातें आप लोगों को बताने वाला हूं। ठीक है, ठीक है। क्या ये upsc के लिए है? बिल्कुल, हर सब्जेक्ट के लिए है भाई साहब, हर सब्जेक्ट के लिए है। चलो अब देखते हैं। देखिए, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए आठ क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन सूरज से दूरी के हिसाब से। सूरज के सबसे पास कौन सा है? मरकरी। मरकरी यानी कि बुध। चलो मैं यहां पर है ना लिखता चलता हूं, थोड़ा सा आपको पता चलता रहेगा। ये बुध है, ये शुक्र है, ठीक है, ये पृथ्वी है, ठीक है, ये मंगल है। हिंदी में लिख रहा हूं, बृहस्पति है, बृहस्पति, ये शनि है, अरुण है और वरुण है। अगर मैं सूरज से दूरी के हिसाब से बात करूं, सूरज से दूरी के हिसाब से, तो सूरज के सबसे पास होगा, पहले मैं हिंदी में बोलूंगा, वो है बुध, शुक्र, बुध शुक्र पृथ्वी, बुध शुक्र पृथ्वी, उसके बाद मंगल ग्रह, मंगल ग्रह के बाद बृहस्पति शनि अरुण वरुण, बृहस्पति शनि अरुण वरुण। मेरे साथ मन मन में बोलकर देखिएगा ताकि ये सब कुछ याद हो जाएगा। हिंदी में मैं दोबारा बोलूंगा, फिर मैं इंग्लिश में बोलूंगा। बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, बुध शुक्र पृथ्वी मंगल। रट्टा नहीं लगाना, रट्टा नहीं लगाना। बुध शुक्र पृथ्वी मंगल, और फिर पीछे के चार, और वो कौन कौन से हैं? बृहस्पति शनि अरुण वरुण, बृहस्पति शनि अरुण वरुण। और इंग्लिश में Mercury Venus Earth Mars, Mercury Venus Earth Mars, Jupiter Saturn Uranus Neptune. और वैसे भी उम्मीद करता हूं बचपन से आपको इन आठ ग्रहों का पता होगा। तो जब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि, या आपको वैसे आपको नॉलेज होनी चाहिए कि सूरज से पांचवा सबसे मतलब दूर ग्रह का कौन है, या पांचवा सबसे पास का ग्रह कौन है, बात एक ही है, या तो पांचवा दूर या पांचवा पास, एक ही बात है। और वो पड़ेगा आपका कौन सा? बृहस्पति, यानी कि जुपिटर, जुपिटर, जुपिटर। सातवां कौन है? तो वो पड़ जाएगा आपका यूरेनस, यूरेनस यानी कि अरुण, अरुण, अरुण। तो ये मुद्दा आप लोगों को पता होना चाहिए। क्या ये ओके ओके, तो चलो ये बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी। एक बात तो आठ क्वेश्चन आपके सामने है सूरज से दूरी के हिसाब से। नेक्स्ट आठ क्वेश्चन की अगर मैं और बात करना चाहूं तो वो किस प्रकार से बनेगा? आकार के हिसाब से। आकार, मैं इसकी ना कॉपी बना लेता हूं एक दो, मेरे फायदे में रहेगी, ठीक है, बार बार लिखना नहीं पड़ेगा। आकार के हिसाब से, आकार के हिसाब से आप पहले क्या करोगे, आठ ग्रहों को दो हिस्सों में डिवाइड कर दो। आठ ग्रहों को दो हिस्सों में डिवाइड कर दो आप लोग। ये लो, मैं दो हिस्सों में डिवाइड कर रहा हूं। चार अंदर रह जाएंगे, चार बाहर चले जाएंगे, चार अंदर चार बाहर। अब आकार के हिसाब से अगर तुमसे पूछा जाए तो देखना मैं क्या करता हूं। आप सब जानते हो सबसे बड़ा ग्रह प्लेनेट कौन सा पड़ता है, वो पड़ता है बृहस्पति, सबके सब जानते हैं सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति। तो एक दो तीन चार। बोला सर ये क्या करा, ये ऑर्डर है। सबसे बड़ा ग्रह पड़ता है बृहस्पति जुपिटर, दूसरा शनि सैटर्न, तीसरा अरुण, चौथा वरुण, यानी कि जुपिटर सैटर्न यूरेनस नेपच्यून, ये चार ग्रह। सिंपल। आठ ग्रहों को दो हिस्सों में तोड़ दिया है, चार चार। आकार के हिसाब से बताना है कौन सा बड़ा कौन सा छोटा। सबसे बड़ा कौन है? बृहस्पति। तो एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार। ये बात समझ में आ गई होगी, है ना। और फिर हम, फिर हम, हम कौन? पृथ्वी, पांचवा। और स्कूल में आप लोगों ने वो पीटीआई मास्टर देखा होगा, पीटीआई मास्टर, पीटीआई मास्टर क्या कहता था, मेरे को लिखकर बताना, मैं देखूंगा लिखकर तुम क्या बोलोगे। Right left right, right left right, right left right, या left right left, left right left, left right left. School में जो परेड होती थी या सेना की जो परेड होती है उसमें क्या बोला जाता है? राइट लेफ्ट राइट या left right left, left right left. क्या बात है, आप तो बहुत समझदार हो, सबके सब बहुत समझदार हो। Left right left, left right left, left right left, सत्यवचन। तो आकार के हिसाब से एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, फिर हम, हम मतलब पृथ्वी। और हमारे बाद जो मास्टर कहता था लेफ्ट शुक्र, राइट, अपना लेफ्ट देखो, लेफ्ट लेफ्ट राइट लेफ्ट, मतलब पांचवें पर हम हैं और छठे पर हमारे लेफ्ट साइड वाला कौन? शुक्र। और सातवें पर हमारे राइट साइड वाला कौन? मंगल। और फिर आठवें पर हमारे लेफ्ट साइड वाला। तो left right left, left right left. और इस प्रकार से आप लोग अंदाजा पता पाओगे कि आकार के हिसाब से सबसे बड़े ग्रह कौन से हैं। तो अभी तक मैं आपको सोलह क्वेश्चन करवा चुका हूं, साढ़े सात सौ क्वेश्चन करवाऊंगा। सोलह क्वेश्चन क्या है? आठ ग्रह सूरज से दूरी के हिसाब से और आठ ग्रह आकार के हिसाब से। आकार के हिसाब से कैसे बताया? एक दो तीन चार, फिर हम, हम, और हमारे बाद left right left, left right left.
ये सिंपल सा तरीका है। उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी, उम्मीद करता हूं बात समझ में आ गई होगी। ये आठ ग्रह याद हो गए मुझे बताओ, लाइक करो वरना डिसलाइक जरूर करना, डिसलाइक करना। काश ऐसे गुरु भी हमें मिले होते। <laughs> कामयाब तुम होगे, बिल्कुल होगे, क्यों नहीं होगे, है ना, कामयाब तुम जरूर होगे। जरूरी नहीं सरकारी नौकरी ही कामयाबी होती है। अगर तुमने सरकारी नौकरी नहीं प्राप्त करी, तुम्हारी उम्र ज्यादा हो चुकी है, तो क्या हुआ, ज्ञान अर्जित करो, ज्ञान अर्जित करो। ओके, तो यहां तक बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी। Okay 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 okay, बेहतरीन बेहतरीन, मजा आ गया। It's status superb. एक बार <laughs> अच्छा, बिहार से बिहार तक, अब बता तेरा नाम क्या ले यार, बिहार से बिहार तक तो तेरा नाम है, एम पी से भी, yes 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 yes. तो एक बार मन मन में सोचना, आकार के हिसाब से एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, फिर हम, और हमारे बाद left right left, left right left, यानी कि शुक्र, फिर मंगल, फिर बुध, यानी कि वीनस, मार्स एंड मरकरी। ये आकार के हिसाब से। बहुत बहुत अच्छा। हाँ, दूरी के हिसाब से भी है, लेकिन दूरी के हिसाब से मैं बताना नहीं चाहता क्योंकि तुम्हारे को ग्रहों का नाम पता होना जरूरी है। फैजल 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 खान, मैं दूरी के हिसाब से भी तुम्हारे को बता सकता था, लेकिन बताना नहीं चाहता क्योंकि तुम्हारे को कम से कम इन ग्रहों का नाम याद होना चाहिए, तभी मैं साढ़े सात सौ क्वेश्चन याद करा पाऊंगा। इन आठ ग्रहों का नाम याद होना चाहिए, तभी तुम एक दो तीन चार करोगे, अदरवाइज रट्टा लगाते चले जाओगे तुम सिर्फ और सिर्फ। ठीक है ना। बृहस्पति शरण अरुण वरुण, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट नेक्स्ट सर, और आठ क्वेश्चन कराओ। अब बात करते हैं पृथ्वी से दूरी के हिसाब से, हमसे दूरी के हिसाब से। मैं पृथ्वी को दोबारा, मतलब हमारे ग्रहों को दोबारा दो भागों में डिवाइड कर रहा हूं। ओए, हमसे दूरी, तुम सोचो हमसे ज्यादा नजदीक इन अंदर वालों में से मिलेगा चार में से, या इन बाहर वाले चार में से? हमारे सबसे नजदीक कौन से ग्रहों में से मिलेगा? तुम्हें कमेंट बॉक्स पे लिखना है, अंदर में से या बाहर में से। पृथ्वी के सबसे नजदीक कौन मिलेगा, अंदर वालों में से या बाहर वालों में से? हमारे सबसे नजदीक अंदर वालों में से या बाहर वालों में से, बताओ। <laughs> मनदीप, तेरे को पता होना चाहिए था पृथ्वी का नाम नंबर पांचवा है, क्योंकि एक दो तीन चार फिर हम हम मतलब पांचवा, पृथ्वी पांचवें नंबर पर है अंदर वालों में से। तो ठीक है, अब क्वेश्चन सुनना, हमसे दूरी, पृथ्वी से दूरी, तो पृथ्वी से दूरी क्या करोगे? सेम, लेफ्ट राइट लेफ्ट, मतलब सबसे पास ये लेफ्ट, उससे दूर ये राइट, उससे दूर ये left, left right left, left right left, same वही दोहराओ। मतलब पृथ्वी के सबसे पास का ग्रह कौन है? शुक्र है। पृथ्वी से दूसरा पास का कौन है? वो वीनस, सॉरी वो मार्स यानी कि मंगल है। तीसरा पास का कौन है? मरकरी यानी कि बुध है। सर उसके बाद, उसके बाद तो तुम्हें पता है, और दूर और दूर और दूर और दूर।
तो चौबीस क्वेश्चन आप लोगों को याद हो जाने चाहिए। आठ क्वेश्चन सूरज से दूरी के हिसाब से, सूरज के सबसे पास बुध, फिर शुक्र, फिर पृथ्वी, फिर मंगल, Mercury, Venus, Earth, Mars, Brihaspati, Shani, Arun, Varun, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. आकार के हिसाब से एक, दो, तीन, चार, फिर हम, और हमारे बाद लेफ्ट, मतलब हमारे बाद पांचवा, पांचवा, लेफ्ट राइट लेफ्ट, आकार के हिसाब से। और अगर पृथ्वी से दूरी के हिसाब से बोले तो हमसे दूरी, अरे तो हमारे सबसे पास तो इधर ही कोई होगा ना, तो उसी चीज को दोहराओ, लेफ्ट राइट लेफ्ट, मतलब सबसे पास हमारा ये है, उसके बाद ये है, और उसके बाद ये है, और उसके बाद उसके बाद उसके बाद उसके बाद। उम्मीद करता हूं ये चौबीस क्वेश्चन समझ में आ गए होंगे। पृथ्वी के सबसे, तुम बताओ पृथ्वी के दूसरा सबसे पास कौन है, बताओ, मैं देखना चाहता हूं पृथ्वी के दूसरे सबसे पास कौन है। पी डी एफ आपको गैलेक्सी एक्सिस के एप्लीकेशन पर मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। मेरा लेफ्ट की आपका लेफ्ट, अबे तेरा लेफ्ट एग्जाम क्रैक कर, तू क्या एग्जाम क्रैक करेगा रे, तू क्या स्टूडेंट बनेगा रे, तेरा लेफ्ट मेरा लेफ्ट को क्या होगा। हाँ, पृथ्वी से दूसरा पास, दूसरा पास, दूसरा पास मंगल ग्रह, मंगल ग्रह मतलब मंगल ग्रह मतलब मार्स, क्योंकि सबसे पास है लेफ्ट वाला, फिर है राइट। भाई स्कूल में जो सीखते थे ना, left right left, left right left, वही करना है। बोला जी मतलब मतलब अगर आकार के हिसाब से बोलता है तो एक दो तीन चार, फिर हम, हमारे बोलते ही हमारे बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट होगा, लेफ्ट राइट लेफ्ट, आकार के हिसाब से। हमसे दूरी पूछ रहा है, हमसे दूरी, हमसे दूरी, हमसे दूरी, हमारे बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट, हमारे बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट बोल रहा है, और फिर उससे दूर, उससे उससे दूर, उससे दूर, उससे दूर, उससे दूर। तो ये चौबीस क्वेश्चन उम्मीद करता हूं आप लोगों को समझ में आ गए होंगे। क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, समझ में आ गया? ग्रेट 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 ग्रेट। समझ में आए तो लाइक जरूर करना है, वरना डिसलाइक करे बिना जाओगे नहीं, तुम्हें पता ही है, मैं जाने नहीं दूंगा डिसलाइक करे बिना, ऐसा थोड़ा ना चले जाओगे, डिसलाइक करना बनता है, है ना। चलो अब और क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, क्या क्या क्वेश्चन आ सकते हैं, अब सुनिए मेरी बात सुनिए। ये जो चार जो ग्रह मैंने बनाए हैं ना, ऐसे मैंने नहीं बनाए, हमारे ज्योग्राफर भूगोल भूगोल के शास्त्रियों ने बनाए हैं। चार इधर चार इधर, इन चार ग्रहों को बोलते हैं इनर planets, इनर planets अर्थात आंतरिक ग्रह, आंतरिक ग्रह।
और इन चार planets को बोलते हैं आउटर planets, आउटर planets यानी कि बाहरी ग्रह, बाहरी ग्रह, बाहरी ग्रह। अब इन दो हिस्सों को समझो। अब तुमसे पूछेगा इनमें से कौन सा आंतरिक ग्रह है और इनमें से कौन सा बाहरी ग्रह है। अब जैसे फॉर एग्जांपल तुमसे पूछा गया सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, तुम कहोगे जुपिटर। ना ना ना, सबसे बड़ा आंतरिक ग्रह कौन सा है? आंतरिक ग्रह, इधर तो सबसे बड़े हम हैं, तो आंसर पृथ्वी होगा, ना कि जुपिटर। तुमसे पूछा जाए सूरज के सबसे नजदीक कौन सा है, तुम कहोगे सर बुध, मरकरी। नहीं नहीं, सबसे नजदीक बाहरी ग्रह कौन सा है? बाहरी ग्रह तो बृहस्पति है, वो सबसे नजदीक है। तुमसे कहा जाए सूरज से सबसे दूर कौन है, तुम कहोगे वो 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 नहीं, वो कह रहा है सबसे दूर का आंतरिक ग्रह, इनर प्लेनेट, तो वो तो ये है मंगल, मंगल, मंगल। तुमसे पूछा जाए पृथ्वी के सबसे पास कौन है, तुम कूदे कूदे कहोगे, कूदे कूदे कहोगे सर लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट, हमारे पास लेफ्ट लेफ्ट, शुक्र, वीनस। अरे वो पूछ ही नहीं रहा है, वो पूछ रहा है पृथ्वी के सबसे पास का बाहरी ग्रह, सबसे पास का बाहरी ग्रह, तो सबसे पास का बाहरी ग्रह है बृहस्पति। पृथ्वी से सबसे दूर का ग्रह कौन सा है? तुम कहोगे सर वो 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 वो। अरे नहीं, वो पूछ रहा है पृथ्वी से सबसे दूर आंतरिक ग्रह, इनर प्लेनेट कौन सा है? वो वो तो मार्स है, वो तो मार्स है। तुमसे पूछा जाएगा सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, तुम कहोगे सर बुध, बुध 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 बुध, पक्का पक्का पक्का। अरे नहीं, वो बाहरी ग्रह पूछ रहा है, सबसे छोटा बाहरी ग्रह, सबसे छोटा बाहरी ग्रह, आउटर प्लेनेट। तो ये इनर और आउटर के लफड़े में वो कितने क्वेश्चन बना सकता है? सबसे छोटा आंतरिक, बड़ा आंतरिक, सूर और सही सेम, छोटा बाहरी, बड़े बाहरी, सूरज से पास आंतरिक, सूरज से दूर बाहरी, पृथ्वी के पास आंतरिक, पृथ्वी से दूर बाहरी, बढ़ते क्रम में बाहरी, घटते क्रम में बाहरी, बढ़ते क्रम में आंतरिक इनर, घटते क्रम में आंतरिक। तो चौबीस क्वेश्चन कराए थे मैंने तुम्हारे को, चौबीस को दस से गुणा कर दो और कॉपी पेन पर ना बेशक से एक एक क्वेश्चन को लिख लिख कर देख लेना। अगर चौबीस को रफ आइडिया, वैसे तो उससे फालतू होता है, लेकिन अगर दस से गुणा कर दोगे ना तो दो सौ चालीस क्वेश्चन तुम कर चुके हो, क्योंकि वो आंतरिक और बाहरी का सहारा लेकर इतने क्वेश्चन घुमा देगा, इतने क्वेश्चन घुमा देगा किसी ने सोची ना होगी। <laughs> ए, बहुत क्वेश्चन घुमा देगा। <laughs> ढाई सौ क्वेश्चन कर चुके हो तुम, एक एक क्वेश्चन लिखकर देखना। हाँ बताओ, समझ में आया? आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, समझ में आ रहा है? <laughs> ओके ओके, अच्छा मैं ज्ञान का भंडार हूं, वो बात की बात है, मस्का मत लगा, मैं फिर भी उतना ही पढ़ाऊंगा। <laughs> ऐसा नहीं है तेरे मस्के से मैं ज्यादा पढ़ाने लग जाऊंगा, ठीक है। अरे बिहार से, अच्छा बिहार से भी हो, इनर प्लेनेट मरकरी है सबसे दूर। हाँ मरकरी नहीं, मार्स, सूरज से सबसे दूर भी पृथ्वी, सूरज से सबसे दूर Mars. Okay thanks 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 thanks, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, चलो बेहतरीन। समझ में आए तो लाइक करते चलना है, वरना डिसलाइक करते चलना है। डिसलाइक जरूर करोगे, तुम्हें कसम है, अगर समझ में ना आए तो। <laughs> ओके मैं भी हूं सर। कौन है वो? साइंस सोनू, सोनू यादव नहीं, सत्येंद्र जी। अच्छा पेशावर से पाकिस्तान, सानिया नहीं, सानिया मिर्जा तो नहीं हो सकती, सानिया रहमत। <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलो और आगे बात करते हैं। और आगे क्या बात करते हैं? ये जो आर, आ, ये जो अंदर के जो चार ग्रह है ना, अंदर के चार ग्रह जो हैं, इनको एक और नाम से पुकारा जाता है, वो है वो है वो है टेरेस्ट्रियल। टेरेस्ट्रियल अर्थात पार्थिव ग्रह, पार्थिव ग्रह, पार्थिव। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मेरी बात। और ये जो बाहर के जो चार ग्रह है ना, इनको जोवियन के नाम से भी पुकारा जाता है, जोवियन प्लेनेट। क्यों, मैं बताता हूं। जोवियन ग्रह, जोवियन, जोवियन ग्रह, ठीक है। तो एक तो इनका नाम है आउटर प्लेनेट और एक है जोवियन। इनका नाम है इनर प्लेनेट और एक है टेरेस्ट्रियल। इसको मैं और डिटेल में समझाता हूं, मेरी बात ध्यान से सुनो। टेरेस्ट्रियल का मतलब होता है वो वस्तु जिसका संबंध पृथ्वी से होता है। किससे होता है? पृथ्वी से, मतलब हमसे। मतलब अगर मान लो, सपोज करो कल को दुनि, दूसरी दुनिया के लोग हमें मिल जाते हैं और हम इन्हीं शब्दों का प्रयोग करते हैं। हम कौन है? हम टेरेस्ट्रियल है। ये कैमरा, मेरा चश्मा, मैं, मेज, मम्मी पापा तुम्हारे हैं, सोफा, बिल्डिंग, जिस भी चीज का संबंध हमारी पृथ्वी से होता है हम उसको टेरेस्ट्रियल बोलते हैं। और वैसे ही हिंदी में उसको बोलते हैं पार्थिव। तो टेरेस्ट्रियल जो नाम है वो हमारी पृथ्वी का नाम है, पार्थिव। जैसे तुमने सुना होगा पार्थिव, पृथ्वी से संबंधित पार्थिव, पृथ्वी से संबंधित पार्थिव।
जैसे कि तुमने कई बार सुना होगा, हिंदी वाले, हिंदी भाषी लोग, तुमने सुना होगा पार्थिव शरीर जा रहा है। मरने के बाद, किसी के मरने के बाद हम क्या कहते हैं? पार्थिव शरीर को विदा करो, पार्थिव पार्थिव शरीर को लेके जाओ, पार्थिव पार्थिव। हर उस चीज का संबंध जिसका संबंध पृथ्वी से है, हर वो वस्तु, उसको पार्थिव बोला जाता है। ओ हाँ, ओ सुने, ऐसे मत कर देना, कभी घर जाओ, मम्मी पापा सोफे पर बैठे हैं और कहो देख दो पार्थिव शरीर बैठे हुए हैं। भाई हमारे यहां पार्थिव शरीर बोलते हैं मरने के बाद। खामा खामा तुम मत मर जाना आज के आज। कभी मम्मी पापा कहो और कहो देख दो पार्थिव शरीर यहां बैठे हैं, एक पार्थिव शरीर अंदर टीवी देख रहा है, तीसरा पार्थिव शरीर बाहर खेलने गया है, चिंटू मिंटू। बहुत पिटोगे, बहुत ज्यादा पिटोगे तुम, मैं नहीं पिटूंगा तुम। तो हर उस वस्तु जिसका संबंध पृथ्वी से है उसको बोलते हैं टेरेस्ट्रियल। ठीक है, जैसे टेरेस्ट्रियल रेडिएशन, वो रेडिएशन, वो विकिरण जो पृथ्वी छोड़ती है, वो गर्मी जो पृथ्वी छोड़ती है, उस गर्मी को बोलते हैं टेरेस्ट्रियल रेडिएशन। पार्थिव, पार्थिव विकिरण, भौमिक विकिरण उसको बोला जाता है। मैथ क्लास, ऐसा कौन है जो आपको डिसलाइक करेगा सर? अरे बहुत है मेरे भाई, ऐसी बात नहीं है। तो सुनो, तो मेरे को बताओ, टेरेस्ट्रियल किसका नाम है, पार्थिव किसका नाम है? पृथ्वी का। और अंदर हुकूमत किसकी है? पृथ्वी की। अंदर क्या है? पूरे solar system में अपनी हुकूमत है। हमारे अलावा जीवन है ही कहां? कहीं भी नहीं। हमारे अलावा कहीं जीवन ही नहीं है। लेकिन अंदर के चार ग्रहों में सबसे बड़ा ग्रह कौन है? पृथ्वी। तो पृथ्वी के चक्कर में इन चारों को पार्थिव ग्रह बोला जाता है। पृथ्वी के चक्कर में सबसे बड़ी यहां पृथ्वी है, तो बड़ों के ऊपर तो नाम पड़ता ही है, है ना, पृथ्वी। तो अगर तुमसे बोला जाए, ध्यान से सुनना, अब इस क्वेश्चन को मैं कितना क्रिस्टल क्रिएट करूंगा। नॉन लिविंग के लिए यूज होता है, मेरे मेरे यूज होता है, बिल्कुल बिल्कुल सही समझ रहे हो आप। सुनना क्वेश्चन, तुमसे बोला गया इनमें से कौन सा पार्थिव ग्रह है? सुनना, पार्थिव ग्रह, ऑप्शन दे रहा हूं, ऑप्शन पार्थिव टेरेस्ट्रियल, एक दो तीन चार। आंसर बताओ क्या लगाओगे? आंसर बताओ क्या लगाओगे? अगर तुमको ये चार ऑप्शन दे रहा हूं, इनमें से कौन सा पार्थिव ग्रह है बताओ, इसमें आंसर क्या लगाओगे? एक दो तीन चार। यह है मंगल, मार्स, जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस। इनमें से आंसर क्या लगाओगे? सबके सब जानते हैं मंगल ग्रह, Mars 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 Mars. बहुत अच्छे बहुत अच्छे बहुत अच्छे। लेकिन अब देखना, ऑप्शन में चेंज कर रहा हूं, ऑप्शन चेंज कर रहा हूं, फोकस, ऑप्शन चेंज कर रहा हूं। इनमें से कौन सा पार्थिव ग्रह है? एक दो तीन चार। अब बताओ आंसर क्या लगाओगे?
अब बताओ आंसर क्या लगाओ, इनमें से कौन सा पार्थिव ग्रह है? और ऑप्शन में ये चार आ जाए। पहली बात, ये चारों पार्थिव है, लेकिन अगर ऑप्शन में आ जाता है तो आंसर हमारा है ये। क्यों? क्योंकि पार्थिव यानी कि टेरेस्ट्रियल, टेरेस्ट्रियल यानी कि पार्थिव, वो इसका नाम है, पृथ्वी का नाम है वो। ओह ग्रेट, दोबारा करना एक बार, ग्रेट। मैं सब मेरे ख्याल में तुम समझ रहे होगे, है ना। अगर ऑप्शन में तुम्हारे को इस प्रकार से कुछ देता कि निम्नलिखित में से कौन पार्थिव है, एक दो तीन चार, तो आंसर है ये। ऑप्शन में पृथ्वी तो नहीं है, तो आंसर है ये। या नॉर्मल वार्तालाप में तुमसे कोई पूछता है, क्योंकि पार्थिव नाम है पृथ्वी का, पार्थिव पृथ्वी से संबंधित, टेरेस्ट्रियल टेरेस्ट्रियल टेरेस्ट्रियल, लेकिन पृथ्वी के चक्कर में इन चारों को बोलती है। तो ऐसे केस में आप आंसर लगाओगे वीनस को। लेकिन अगर ऑप्शन में मिल जाता है एक दो तीन चार और पूछा जाता है इनमें से पार्थिव टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कौन सा है, ऐसे केस में तुम्हारे को आंसर लगाना है पृथ्वी, क्योंकि हकीकत में पृथ्वी का नाम है। हां, हकीकत में पृथ्वी का नाम है। उम्मीद करता हूं यह बात आप समझ रहे होगे। ग्रेट, नेक्स्ट, अब इधर आती है। सर ये जोवियन लिखा, जोवियन, जोवियन क्या है? देखो, ज्यादातर चीजों की जो खोज करी थी वो यूनानियों ने करी थी। यूनानी, यूनानी समझते हो? यूनान, ग्रीस, ग्रीस, अरे वो ग्रीस देश है एक, यूनान यूरोप में एक देश पड़ता है, तुर्की से अगला, तुर्की से अगला यूनान है। यूनानियों ने ज्यादातर खोज करी थी और जाहिर सी बात है तो वो अपने हिसाब से नाम रखेंगे। तो यूनानियों के सबसे बड़े देवता पड़ते हैं जिनका नाम है जोवियन। और जोवियन बोला जाता है, जोवियन बोला जाता है जुपिटर को, बृहस्पति को, जोवियन। अब मुझे बताओ, जैसे यहां सबसे बड़ा कौन है? पृथ्वी। और पृथ्वी को क्या बोलते हैं? पार्थिव टेरेस्ट्रियल। तो पृथ्वी के चक्कर में चारों को पार्थिव बोलते हैं। उसी हिसाब से यहां सबसे बड़ा कौन है? बृहस्पति, जुपिटर। और जुपिटर के चक्कर में चारों को जोवियन बोलते हैं। लेकिन जोवियन यूनान के देवता हैं, यूनानियों के देवता हैं, भगवान है उनके, और वो उन्होंने नाम रखा है इनका, बृहस्पति का। हकीकत में जोवियन वो जुपिटर है, जुपिटर यानी कि बृहस्पति है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, जुपिटर के भगवान। तो अब अब सेम चीज, सबसे बड़े हैं हम, हम हैं पार्थिव टेरेस्ट्रियल, हमारे चक्कर में चारों हैं, तीनों और। सबसे बड़ा है बृहस्पति, बृहस्पति है जोवियन, और इसके चक्कर में तीनों को, बाकी तीनों को भी, टोटल चारों के चारों को जोवियन बोलती है, उनके देवता हैं कुल मिला के। ठीक है, ओके, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात। अब इधर देखते हैं, अब अगर तुमसे पूछा जाता है इनमें से कौन सा जोवियन ग्रह है, ऑप्शन दे रहा हूं, ऑप्शन एक दो तीन चार, नंबर लिखना, नंबर नंबर लिखना, एक दो तीन चार। जोवियन ग्रह कौन सा है इनमें से? ओके ओके ओके, तीन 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 पे कौन? हाँ बृहस्पति, बिल्कुल सही समझ रहे हो, बहुत सही बहुत सही बहुत सही बहुत सही। नमस्कार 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 नमस्कार। अच्छा सुनील छोकर काफी दिनों बाद दिखाई दिए हो, हैं? हाँ बहुत अच्छे, ज्यादातर लोग समझ गए हैं। और अगर आपको मैं पूछूं कि इनमें से कौन सा जोवियन ग्रह है, और ऑप्शन है एक दो तीन चार, अब बताओ अब आंसर क्या लगाओगे? इनमें से कौन सा जोवियन ग्रह है? जोवियन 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 जोवियन, बताइए। हो हा, हा, हा। अब बताओ क्या नंबर लगाओगे? एक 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 एक, मतलब तुम क्रिस्टल क्लियर समझ गए हो, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर समझ गए हो, बेहतरीन। यही समझाना चाह रहा था मैं आपको। तो आंतरिक ग्रह, बाहरी ग्रह, पार्थिव ग्रह, जोवियन ग्रह। अब तुमसे फिर कंफ्यूज किया जाएगा, तुमसे फिर कंफ्यूज किया जाएगा। सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तुम कहोगे जुपिटर। नहीं, पार्थिव टेरेस्ट्रियल प्लेनेट कौन सा है? वो तो पृथ्वी है। सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? तुम कहोगे मरकरी यानी कि बुध। अरे नहीं, वो पूछा सबसे छोटा जोवियन प्लेनेट कौन सा है, जोवियन ग्रह कौन सा है? तो आंसर तो वरुण है, नेपच्यून। सूरज के सबसे पास कौन है? सर ये है। अरे नहीं, जोवियन ग्रहों में कौन है? तो वो तो जुपिटर बृहस्पति है। सूरज के सबसे दूर कौन है? तुम कहोगे सर ये है। अरे नहीं, पार्थिव टेरेस्ट्रियल ग्रहों में सबसे दूर कौन है? वो तो मंगल है, मार्स है। पृथ्वी के सबसे करीब कौन है? सर वो तो शुक्र है। अरे नहीं, जोवियन ग्रहों में सबसे करीब कौन है? वो तो बृहस्पति है, जुपिटर है। हाँ हाँ हाँ। तो इस प्रकार से उन चौबीस क्वेश्चनों को तोड़ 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 करके चौबीस को दस से गुणा और कर दो तो दो सौ चालीस और हो जाता है। तो दो सौ चालीस और दो सौ चालीस चार सौ चार सौ चार सौ अस्सी क्वेश्चन तुम्हारे को मैं करवा चुका हूं। चार सौ अस्सी क्वेश्चन मैं तुम्हारे को करवा चुका हूं। गुरुजी कल मेरा रीट का पेपर है तो कल सिलेक्शन हो जाएगा तो मैं आपके मिड डे मील में से खाना लेके आऊंगा। ले आइए यार, क्या दिक्कत है, हम खाएंगे ना, तुम्हारा इतना प्यार ही बहुत है।
है ना। अच्छा मुझे बताइए, यहां तक क्लियर हुआ? लाइक करो, यस करो, लाइक करो, यस करो। अगर यहां तक बातें समझ में आ रही है तो लाइक करो। बताओ क्या ये? अच्छा ठीक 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 ठीक, अच्छा ठीक है, तो जल्दी लाइक करो, लाइक करो, सॉरी यस करो, यस करो, ठीक है ना। हाँ समझ में आ रहा है तो समझ में आ गया, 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 अच्छी बात, आ गया। नेक्स्ट भाई, नेक्स्ट। और क्या हो सकता है? अब देखिए, इन अंदर के चार ग्रहों को एक और नाम से पुकारा जाता है, वो बोला जाता है रॉकी planets. रॉकी, रॉकी मतलब होता है ठोस ग्रह, ठोस ग्रह। ठोस मेरे हिसाब से ऐसे ही लिखते हैं, हाँ भाई ऐसे लिखते हैं, क्योंकि भाई हिंदी मेरी बहुत कमजोर है, इसलिए मैंने अपने टेक्नीशियन से पूछा है, अपने मैनेजमेंट हेड से पूछा है, भाई इसको कैसे लिखते हैं, ठीक है, ओके। और इसको बोलते हैं गैसियस प्लेनेट, गैसियस प्लेनेट यानी कि गैसीय ग्रह। अब ऐसा क्यों होता है इसकी बात भी सुनना। ठोस ग्रह, गैसीय ग्रह, ठोस ग्रह, गैसीय ग्रह, इसके ऊपर भी मैं तुम्हारे को बताता हूं क्या होता है। हम्म ध्यान से सुनो। तुमने कभी ईट, ईट मतलब ब्रिक, ब्रिक बनते हुए देखी है? ईट, ब्रिक, ब्रिक मतलब ब्रिक मतलब ईट जिससे घर बनते हैं, देखी होगी। होता क्या है, पहले कच्ची मिट्टी को, बिल्कुल मिट्टी को गीला करते हैं, मिट्टी को बिल्कुल गीला कर कर जैसे आटा आटा गूंदते हैं ना आटा, वैसे मिट्टी को प्रॉपर तरीके से एक गूंदते हैं और उसको फिर हम एक एक फ्रेम में, एक फ्रेम जिसको डाई बोलते हैं, एक फ्रेम में डाल देते हैं, जिससे उसका ईंट का आकार आ जाता है। और फिर हम क्या करते हैं, उस मिट्टी की, उस कच्ची मिट्टी को हम धूप में सुखाते हैं। हाँ, धूप में सुखाते हैं। कई दिनों तक धूप में रहने के बाद वो जो ईंट बनती है वो कच्ची ईंट होती है। क्या हुआ? ओके ओके ओके, तो क्या है, कई दिनों के उसके बाद वो ईंट है ना कच्ची होती है, कच्ची। अब उस ईंट को अगर किसी के सर पे फेंक के मारोगे, सर फूटेगा या नहीं फूटेगा मुझे नहीं पता, लेकिन ईंट जरूर फूटेगी क्योंकि वो कच्ची है। अब कच्ची ईंट को पकाने के लिए क्या करते हैं आप मुझे ये बताओ। मैं आप लोगों से देखना चाहता हूं कमेंट में, आप बस मुझे इधर ऊपर करना, इधर ऊपर। तो अगर कच्ची ईंट को पकाने के लिए क्या करते हैं तुम मुझे इतना बताओ, थोड़ा सा, अरे ऊपर करना था उसको बस। ओके, कच्ची ईंट को पकाने के लिए मेरे को कमेंट नहीं दिख पा रहे थे। हम्म हाँ, कच्ची ईंट को पकाने के लिए हम लोग क्या करते हैं?
एनर्जी, हीट, बिल्कुल बिल्कुल गर्म करते हैं, गर्म करते हैं, आग में पकाते हैं, आग में पकाते हैं, बहुत अच्छी बात, मतलब तुम सबको ज्ञान है। तो भाई हुआ क्या, एक ग्राउंड में से, एक खेत में से, एक फील्ड में से हमने मिट्टी निकाली, गीला किया, उसको एक ढांचे में डाला, फ्रेम में डाला और उसको फिर हमने धूप में रख दिया। वो हो गई कच्ची, कच्ची ईंट हो गई। उसके बाद हम उसको भट्ठे में, भट्ठा मतलब वो चिमनी, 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 भट्ठे भट्ठे भट्ठा चिमनी, उसमें पकाते हैं, गर्मी में पकाते हैं, फिर वो होती है पक्की। तो सर कहना क्या चाहते हो? अबे भट्ठा ही तो है ये, सूरज, आग का गोला, और ये पृथ्वी, ये मंगल, शुक्र, ये सब मिट्टी के ही तो हैं। कहीं भी खोदाई करके देख लो, मिट्टी मिट्टी है। और इसी मिट्टी को ये पका तो रहा है, ये भट्ठा, ये आग का गोला, ये गर्मी, इसलिए ये ठोस है, बहुत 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 ज्यादा ठोस है। इसलिए इनको रॉकी planets बोला जाता है, क्योंकि भट्ठा ये रहा, आग ये रही, जो भी तुम वर्ड यूज करते हो, भट्ठी, भट्ठी ये रही, समझ रहे हो? और इस जैसे हमारी पृथ्वी है, हमारी पृथ्वी बहुत कठोर है। हमारी पृथ्वी लगभग लगभग ऐसे बारह हजार सात सौ चौदह किलोमीटर गहरी है और ऐसे बारह हजार सात सौ छप्पन किलोमीटर गहरी है। इस सात सौ चौदह में से बारह हजार बहुत दूर की बात है, सात सौ भी बहुत दूर की बात है, ये चौदह भी बहुत दूर की बात है। हमने खुदाई करते करते खुदाई करते करते सिर्फ चार किलोमीटर तक खुदाई करी है। हम आज तक मंगल ग्रह पर जा चुके हैं, सौरमंडल को पार कर चुके हैं, मनुष्य चांद पर कदम रख चुके हैं, ब्रह्मांड के ज्ञान हो चुका है, लेकिन आज तक हम अपनी पृथ्वी के अंदर नहीं झांक पाए। ये बहुत कठोर है, ये बहुत ज्यादा डेंसिटी है। इनफैक्ट सौरमंडल में सबसे कठोर, सबसे ज्यादा डेंस, घनत्व वाली है हमारी पृथ्वी, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा है। ओके, सोचते हुए और ज्यादा करते हैं। ओके ओके, चलो कोई नहीं, तुम्हारे को जैसा भी लगता हो। ओके, तो कुल मिला के देखा जाए, भट्ठे की चिमनी में पकते हैं, पकाते हैं, जो भी है, हाँ जैसा भी होता है। तो इस प्रकार से ये जो आगे के जो चार ग्रह पड़ते हैं उनको उनको हम बोलते हैं क्या, रॉकी planets, यानी कि ठोस ग्रह, क्योंकि ये बहुत ज्यादा मजबूत है, क्योंकि आग की वजह से ये पक चुके हैं काफी ज्यादा। अब बात करते हैं पीछे के ग्रहों की।
सर इसको गैसियस क्यों बोलते हैं? क्या यहां पर गैस ही गैस है? मतलब अगर हम कल को मान लो बृहस्पति पर गए तो बृहस्पति मतलब पूरा गैस का गोला है, हम ऊपर उतरेंगे और इसके सीधा अंदर से सीधा पार हो जाएंगे? नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हुआ क्या, मेरी बात ध्यान से समझना, हुआ क्या, सभी के सभी जो ग्रह होते हैं, सभी के सभी जो ग्रह होते हैं, एक जमाने में एक जमाने में पूरा का पूरा आ, ये नहीं, इस ये मार्कर नहीं, पूरा का पूरा एक प्रकार से जो ग्रह होता है, ग्रह के अंदर बहुत गर्मी होती है, बहुत ज्यादा गर्मी, इतना सभी ग्रहों के अंदर बहुत ज्यादा गर्मी होती है, बहुत ज्यादा तापमान होता है। और होता क्या है, उस अंदर तापमान अधिक होने के कारण अंदर कुछ पदार्थ पिघल जाता है। उस पिघले पिघले हुए पदार्थ को बोलते हैं मैग्मा। क्या बोलते हैं? मैग्मा। अंदर किसी भी ग्रह के अंदर जो पिघला हुआ पदार्थ होता है उसको बोलते हैं मैग्मा। और मैग्मा के अंदर होती है गैस। तो वो जो गैस है उस पिघले हुए पदार्थ को वो बाहर की तरफ उछालती है, बाहर की तरफ उछालती है, और वो मैग्मा ग्रह से बाहर निकल जाता है, ग्रह से बाहर निकल जाता है, उस प्लेनेट से बाहर निकल जाता है। और बाहर निकलने के बाद जो गैस होती है वो गैस ऊपर उड़ जाती है, ऊपर उड़ जाती है। जैसे कभी तुम लोगों ने चाय गरम चाय बनाई हो, तो जब चाय बनाओगे तो चाय जब पक जाएगी तो चाय उफान आता है और चाय बाहर निकल जाती है। चाय ऊपर कैसे उठ जाती है? क्या तुमने दूध फालतू डाला था या तुमने पानी फालतू डाला था? चाय ऊपर कैसे उठती है? या दूध, दूध तुम गर्म करते हो, जब दूध उबलता है तो वो पानी की तरह खौलता नहीं है, दूध ऊपर उठता है। वो ऊपर कैसे उठता है? उसको उठाती है गैस, गैस, वायु, जो गैस होती है उसके अंदर, वो उसको ऊपर उठाती है। तो होता क्या है, मैग्मा जब बाहर निकलता है तो बाहर निकलकर मैग्मा फैल जाता है और उसको बोला जाता है लावा। लावा, मैग्मा और लावा, कई लोग सोचते हैं एक हिंदी का वर्ड है एक इंग्लिश का वर्ड है। नहीं, ग्रह, प्लेनेट, पृथ्वी हो या जुपिटर, उसके अंदर जो पिघला हुआ पदार्थ होता है उसको बोलते हैं मैग्मा। और जब वो बाहर निकल जाता है, सतह पर आ जाता है, उसको बोलते हैं लावा। इनमें दो फर्क होते हैं मेजर। एक, मैग्मा के अंदर गैस होती है, लावा के अंदर गैस ना के बराबर होती है, क्योंकि वो गैस बाहर निकल जाती है। दूसरा फर्क, मैग्मा जो होता है वो बहुत ज्यादा गर्म होता है, लावा भी गर्म होता है लेकिन कंपैरेटिवली कम गर्म होता है। मतलब अगर इसका तापमान अगर ढाई हजार डिग्री सेल्सियस है तो इसका तापमान डेढ़ हजार डिग्री सेल्सियस होगा। Rough idea, rough idea, rough idea, ऐसा तुम मान के चलो।
अब सुनो, लावा गया भाड़ में, मैग्मा गया भाड़ में, इस मैग्मा को ऊपर कौन लाता है मुझे बस इतना बताओ। इस मैग्मा को ऊपर कौन लेके आता है? मैग्मा को धरती के अंदर से ऊपर कौन लेके आता है मुझे बस इतना बताओ। एक बार मैं कमेंट बॉक्स पर देख रहा हूं, मैग्मा को ऊपर कौन लेकर आता है, एक बार इसको बताओ। है भाई कौन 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 ऊपर क्यों नहीं आता? क्योंकि उसमें गैस नहीं रुक पाती पानी के अंदर। लक्ष्मी, पानी के अंदर गैस नहीं रुक पाती। हाँ, gas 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 gas, vapours vapours vapours, बहुत बढ़िया। अब जब गैस बाहर निकलती है तो गैस की कोशिश रहती है कि गैस उड़ जाए, उड़ जाए और उड़कर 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 अंतरिक्ष में चली जाए। लेकिन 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 जो ग्रह की ग्रेविटी होती है, गुरुत्वाकर्षण, गुरुत्वाकर्षण उस गैस को खींच लेता है, गुरुत्वाकर्षण उस गैस को खींच लेता है, और जिसकी वजह से वो गैस अंतरिक्ष में नहीं जा पाती है, और वो गैस अंदर ही अंदर फैलती चली जाती है और अंदर ही अंदर फैलती चली जाती है और अंदर ही अंदर फैलती चली जाती है, और जिसकी वजह से पैदा होता है वायुमंडल, एटमॉस्फेयर। आप लोग वायुमंडल तो सुनते होगे, लेकिन कभी सोचा नहीं होगा वायुमंडल आया कहां से है, ये हवाएं, ये गैसेस आई कहां से है? धरती के अंदर से। इसके ऊपर कई सिद्धांत है। कोई कहता है कोई उल्का पिंड आया था दूर से, कोई आया था वहां से, वहां से वायुमंडल आया। नहीं, वायुमंडल एटमॉस्फेयर वो धरती के अंदर से निकला। कैसे? मैग्मा के अंदर गैसेस थी, वो गैस मैग्मा को ऊपर लेकर आया, मैग्मा फैल गया जिसको लावा बोलते हैं, और गैस अंतरिक्ष में जाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन गुरुत्वाकर्षण, ग्रेविटी ने उसको खींच लिया। जी हां, ग्रेविटी, गुरुत्वाकर्षण हर चीज को खींच लेती है। जैसे ये मार्कर है, मैं हूं, मैं उछलकर चांद पे नहीं जा सकता। जैसे कोई गुब्बारा है गैस का, गैस का गुब्बारा होगा ऊपर जरूर जाएगा, लेकिन अंतरिक्ष में नहीं जाएगा। वो गुब्बारा होता है ना, गुब्बारा कई बार बच्चे खेलते हैं, वो ऊपर उड़ता है, ऊपर उड़ता है, उड़ाओ उसे, ऊपर जरूर जाएगा, अंतरिक्ष में नहीं जाएगा, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण उसको धीरे धीरे खींच ही लेगा। शुरुआत में वो हल्का है, बात अलग होती है, लेकिन वो खींचा जाएगा, वो जरूर खींचा जाएगा। और जैसे जैसे अंदर से मैग्मा और आएगा, और आएगा, और आएगा, गैस और आएगी, और आएगी, और आएगी। अब एक और बात समझना, जो वस्तु जितनी बड़ी होती है उसमें ग्रेविटी उतनी ज्यादा होती है।
ग्रेविटेशनल फोर्स, साइंस ये बात कबूल नहीं करती है, geography पर सेट बैठता है, geography पर परफेक्ट सेट है। जैसे चांद है, चांद और पृथ्वी में ज्यादा बड़ा कौन है? पृथ्वी। पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण ज्यादा होगा, गुरुत्वाकर्षण बल, ग्रेविटेशनल फोर्स। पृथ्वी और जुपिटर, बृहस्पति में बड़ा कौन है? बृहस्पति। तो बृहस्पति का ग्रेविटी ज्यादा होगी। बृहस्पति यानी कि जुपिटर और सूरज में बड़ा कौन है? सर सूरज। तो सूरज की ग्रेविटी ज्यादा होगी, सूरज की ग्रेविटी ज्यादा होगी। आंख बंद करके लगा देना। साइंस इस बात को कबूल नहीं करती, क्योंकि साइंस में जाहिर सी बात है ग्रेविटी के बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, गुरुत्वाकर्षण के बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, लेकिन geography में वो बात सेट बैठती है, सेट बैठती है। हाँ, चांद पर गुरुत्वाकर्षण, चांद पर हवा क्यों नहीं है? चांद पर वायुमंडल क्यों नहीं है? किसी से पूछो बोलेगा नहीं है। अबे क्यों नहीं है? क्योंकि चांद पे ग्रेविटी बहुत कम थी। चांद के अंदर भी मैग्मा था, मैग्मा है, मैग्मा था, मैग्मा है, मैग्मा रहेगा। मैग्मा बाहर निकलता है, लावा निकलता है, गैस निकलती है, लेकिन चांद पर ग्रेविटी बहुत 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 कम है, पृथ्वी से भी एक बटा छह। इसलिए वो ग्रेविटी उस हवाओं को रोक नहीं पाती और हवाएं गई, हवाएं गई। और चांद की क्यों बात कर रहे हो तुम? चांद की क्यों बात कर रहे हो? सभी ग्रहों में सबसे छोटा कौन है? सभी ग्रहों में सबसे छोटा कौन है बताओ? सभी ग्रहों में सबसे छोटा कौन है? चांद की क्यों बात करें? हाँ <laughs> जितेंद्र है नहीं, झारखंडी, दो घंटे क्लास लूं ना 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 ना। हाँ मरकरी, तो मरकरी में कौन सा वायुमंडल है? एटमॉस्फेयर है ही नहीं वहां, क्योंकि मैंने क्या कहा, जो ग्रह जितना बड़ा होगा उसमें गुरुत्वाकर्षण का बल उतना ही ज्यादा होगा, और जो ग्रह जितना कम होगा उसमें ग्रेविटेशनल फोर्स उतना ही कम होगा। चांद पर वायुमंडल, ये बुध पर, मरकरी पर वायुमंडल क्यों नहीं है? है ही नहीं, ना के ना के बराबर, बहुत बारीक महीन वायुमंडल, क्योंकि बहुत छोटा है वो। ऐसी चांद पर भी वायुमंडल नहीं है, क्योंकि जो धरती से गैसेस निकली उनको रोकने वाला कोई नहीं था। ऐसे बुध पर भी वायुमंडल नहीं है, क्योंकि धरती से जो गैस निकली उनको रोकने वाला कोई नहीं था। पृथ्वी पर देख लो, पृथ्वी पर वायुमंडल तो है, लेकिन गैस देखो कौन सी है, nitrogen, oxygen, argon, C O two, सारी की सारी भारी गैस है। हमारी धरती के अंदर से भी निकली थी हाइड्रोजन, निकली थी हीलियम, लेकिन हाइड्रोजन हीलियम बहुत हल्की गैस होती है, हमारी पृथ्वी की ग्रेविटी उसको रोक ही नहीं पाई।
क्योंकि हमारी ग्रेविटी काफी कम है, काफी कम है कंपैरेटिवली इनके। ये चार बड़े ग्रह हैं। बड़े ग्रह मतलब ज्यादा ग्रेविटी है। ज्यादा ग्रेविटी का मतलब जो भी गैस अंदर से निकलेगी जाने नहीं देंगे। इसकी वजह से यहां पर गैसों का जाल बहुत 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 ज्यादा है। बृहस्पति पर पृथ्वी की तुलना में एक करोड़ गुणा वायुदाब ज्यादा है, एक करोड़ हमारी तुलना में। बड़ा बहुत है वो। अब देखो, समझो इस बात को इतनी बारीकी से समझो। अब सुनो, मैं कमेंट बॉक्स पे देखूंगा, तुम मुझे बताओ आसमान का रंग नीला क्यों होता है? सूरज की लाइट वायुमंडल में बट जाती है, वायुमंडल की वजह से नीला है ना, वायुमंडल की वजह से नीला है ना। लेकिन चांद पर और मरकरी पर तो वायुमंडल है ही नहीं। तो चांद पर और बुध पर दोपहर के दो बजे या दोपहर के तीन बजे, रात के दो बजे या रात के तीन बजे आसमान हमेशा काला नजर आएगा, क्योंकि वायुमंडल है ही नहीं, एटमॉस्फेयर है ही नहीं। बहुत बारीक वाला, बहुत बारीक, जिस पर हम कभी नहीं बस सकते उधर, ना चांद पर ना बुध पर। तभी तो तुम टीवी में देखते होगे हम लोग कौन से ग्रह में जाने की कोशिश कर रहे हैं, मंगल। हम मंगल मंगल करते रहते हैं, जबकि हमारे पास में चांद है। हम हमेशा मंगल ग्रह मंगल ग्रह मंगल ग्रह करते रहते हैं। मंगल ग्रह पर वायुमंडल ढूंढेंगे, मंगल ग्रह पर यह काम करेंगे। हैं लगते हैं आप बहुत अच्छा गुस्से में लगते हैं, तो इतना गुस्सा वाला क्यों मुंह बना रखा है? तो अब समझ में आया, चांद पर दोपहर को भी दो बज रहे होंगे अगर घड़ी में, तुम्हारी घड़ी में तुम चांद पर पहुंच गए मान लो, तब भी आसमान काला होगा। दिन हो चाहे रात हो, सूरज हो चाहे सूरज ना हो, चांद पर आसमान हमेशा काला होगा, क्योंकि वायुमंडल नहीं है। वायुमंडल क्यों नहीं है? क्योंकि ग्रेविटी बहुत कम है। ग्रेविटी क्या कर लेगा? जो नीचे से, जो जो अंदर से हवाएं गैस निकलेगी, ग्रेविटी उनको रोकेगा, और जिनके पास ग्रेविटी ज्यादा होगी उन पे ज्यादा रोकेगा। इसलिए इनके चार ग्रहों को गैसीय ग्रह बोला जाता है, गैसियस प्लेनेट बोला जाता है, गैसियस प्लेनेट बोला जाता है। उम्मीद करता हूं यह बात आप लोगों को समझ में आ रही होगी।
बताइए ना, समझ में आई ये बात? मतलब एक तीर से कितने निशाने मैंने मारे। मैंने तुमको यह बताया मैग्मा क्या होता है, मैंने तुमको यह बताया लावा क्या होता है, इन दोनों में फर्क क्या होता है। एक आधा सोच रहा होगा बीच में मैग्मा कहां से आ गया, सर तो ग्रह बता रहे थे। फिर मैंने तुमको बताया मैग्मा से ही अंदर जो गैस होती है वो, बेटा पेट में भी पेट में भी जब गैस फालतू होते हैं ना, या तो आती है सिंगल सिंगल सी डकार, वरना आएगी उल्टी। समझ में आया? वो उल्टी गैस बहुत पावरफुल होती है, ट्रक के ट्रक ट्रक के ट्रक को उठा लेती है। वो जो टायरों में टायरों में सिर्फ गैस ही तो होती है। ट्रक में सब कुछ बढ़िया है लेकिन टायर नहीं है, चला के दिखाना, गैस बहुत पावरफुल होती है, बहुत ज्यादा पावरफुल होती है। फिर ये गैस बाहर निकलती है और गुरुत्वाकर्षण उसको खींच लेता है। तुम एक बात सिंपल सी रिकॉर्ड कर लो, और वो क्या है, वायुमंडल कहां से आता है? अंदर से आता है। मैग्मा पिघला हुआ पदार्थ, गैस उस मैग्मा को ऊपर लाती है, मैग्मा बाहर फैल जाता है जिसको लावा बोलते हैं। गैस अंतरिक्ष में जाने की कोशिश करती है लेकिन ग्रेविटी खींच लेती है, गुरुत्वाकर्षण खींच लेता है, और जिसकी वजह से वायुमंडल बनता है। और वायुमंडल की वजह से ही कभी आसमान नीला दिखता है, कभी लाल दिखता है, कभी नारंगी ऑरेंज दिखता है। सुबह सुबह कभी आसमान बैंगनी बैंगनी दिखता है, वॉयलेट कलर का दिखता है, कभी इंडिगो दिखता है। ये भिन्न भिन्न प्रकार की कलाकृतियां ये वायुमंडल की वजह से तो है। इंद्रधनुष का दिखना ये वायुमंडल की वजह से ही तो है। हाँ, उसके अंदर पानी होता है, मान लिया तुम्हारी बात, है ना। चांद पर वायुमंडल क्यों नहीं है? ग्रेविटी कम है। क्या चांद पर लावा है? हाँ है। क्या चांद के अंदर मैग्मा है? हाँ है। क्या मैग्मा निकलता है? हाँ है, निकलता है। क्या मैग्मा के साथ साथ गैस भी निकलती है? हाँ। और मैग्मा को कौन निकालेगा? बाल्टी से खींचोगे, गैस ही तो निकालेगी। <laughs> और किस ग्रह पर, किस ग्रह पर वायुमंडल नहीं है? सब सबसे छोटे वाले पर, ये ये सबसे छोटा, ये सबसे छोटा। क्यों बुध? क्यों मरकरी? क्यों? ग्रेविटी कम है, वायुमंडल है ही नहीं। <laughs> और वायुमंडल नहीं तो तो फिर पानी या बर्फ कहां से आ जाएगी? तो एकमात्र ग्रह जहां ना जो जहां जहां वैसे बर्फ तो थोड़ा बहुत नॉर्दर्न पोल्स पे, साउदर्न पोल्स पे देखा गया भी है, ऐसी बात नहीं है, है ना, उसको हम छोड़ देते हैं फिलहाल के लिए। तो उम्मीद करता हूं आप लोगों को, और ये इनको गैसियस क्यों बोलते हैं? क्योंकि ग्रेविटी ज्यादा है भाई, बहुत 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 ज्यादा है।
जिसकी वजह से गैसेस को ये जाने नहीं देती है। इसलिए गैसों गैसों का जाल बहुत बड़ा है, इसलिए इनको गैसियस प्लेनेट कहा जाता है, गैसियस प्लेनेट कहा जाता है। हो हो हो, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है। बात है तो बात तो होगी ही, कुछ तो बात होगी। बताइए, अभी तुम बताइए, क्या सभी को समझ में आ रहा है? और बताइए कहां कहां से हो फिलहाल तुम लोग अभी तक जो मैं देख पा रहा हूं। अपने राज्य का नाम एक बार लिखना, एक बार राज्य का नाम। मंगल ग्रह पे पहुंचाऊंगा फिर तुम्हारे को मैं देखना। Why all planet shows different colours, ये भी मैं बताऊंगा। और कौन बताएगा तुम्हारे को? मैं ही तो बताऊंगा। तुम्हारे सारे डाउट्स मैं ही तो क्लियर करूंगा। क्यों हम हैं नीले और बृहस्पति है पीले? <laughs> है? क्यों है हमारी बहन चमकीली, उसका तापमान? जी Haryana, U P, Madhya Pradesh, Jharkhand, Kanpur, Bihar, Haryana, Karnataka. Okay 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 Aman, बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है। ओके, तो तो एक सेकंड का हम रिवीजन लेते हैं, रिवीजन। और वो रिवीजन की है राजस्थान, बहुत बहुत, झारखंड, जम्मू कश्मीर, भाई बहुत, बहुत गोरखपुर, बहुत सारी जगह। ओए कोई तो लिख रहा है सैटर्न, सैटर्न पे है तू, ओए एलियन पीके। हाँ चल फोकस करते, गुजरात से भी है। ओके, अब देखिए सूरज से दूरी के हिसाब से ग्रह ये रहे आठ ग्रह, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, अरुण, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण, हिंदी में, इंग्लिश में Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. अब आकार के हिसाब से, आकार के हिसाब से एक, दो, तीन, चार, फिर हम, और हमारे बोलते ही लेफ्ट राइट लेफ्ट करना है, हमारे बाद बोलना है, हमारे बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट होगा, हमारे बाद लेफ्ट राइट लेफ्ट, हम, फिर लेफ्ट लेफ्ट लेफ्ट, फिर राइट, फिर लेफ्ट। ये आकार के हिसाब से हो गए। हम हमसे पृथ्वी से दूरी के हिसाब से, हमसे दूरी, हमसे दूरी, हम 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 आगे ना, हम लेफ्ट राइट लेफ्ट, हमसे दूरी सबसे पास लेफ्ट, हमारे दूसरा सबसे पास राइट, फिर लेफ्ट लेफ्ट राइट लेफ्ट, उससे दूर, उससे दूर, उससे दूर, सबसे दूर, हमारे सबसे दूर वो है और हमारे सबसे पास ये है। चौबीस क्वेश्चन। नेक्स्ट, अंदर के चार ग्रहों को आंतरिक ग्रह बोलते हैं, मैंने लिखा था ऐसा कुछ, आंतरिक ग्रह बोलते हैं। बाहर के चार को बाहरी ग्रह बोलते हैं, इनर प्लेनेट, आउटर प्लेनेट।
टेरेस्ट्रियल पार्थिव ग्रह क्यों? मैंने बताया। जोवियन ग्रह, रॉकी, रॉकी ठोस, ठोस क्यों? मैंने बताया। ठोस ग्रह, गैसियस ग्रह क्यों गैसियस? मैंने बताया। तो इन चौबीस क्वेश्चनों को ठोस और गैस के तौर पर भी तोड़ तोड़कर दो सौ चालीस क्वेश्चन और बन सकते हैं। तो दो सौ चालीस क्वेश्चन इनर आउटर, दो सौ चालीस क्वेश्चन टेरेस्ट्रियल पार्थिव, पार्थिव और जोवियन, और दो सौ चालीस क्वेश्चन ठोस और गैस, रॉकी और गैस। दो सौ चालीस जमा दो सौ चालीस जमा दो सौ चालीस, उम्मीद करता हूं पता होगा कितना है, लगभग लगभग साढ़े सात सौ, सात सौ बीस के आसपास, सात सौ बीस क्वेश्चन मैं याद करा चुका हूं। और इसके अलावा मैग्मा और लावा में फर्क, उसके अलावा वायुमंडल क्यों होता है, उसके अलावा ग्रेविटी का वायुमंडल में क्या रोल है, उसके हां अगर पृथ्वी की ग्रेविटी एक घंटे के लिए नहीं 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 एक मिनट के लिए जीरो कर दी जाए, अगर पृथ्वी की ग्रेविटी गुरुत्वाकर्षण बल एक मिनट के लिए जीरो कर दिया जाए, सिर्फ एक मिनट के लिए जीरो, सारी पृथ्वी खत्म है। क्यों? वायुमंडल खत्म, वायुमंडल सारा उड़ जाएगा एक मिनट में, वायुमंडल सारा उड़ जाएगा। तुम तो चलो अपने आप को बांध लोगे किसी ना किसी चीज में, तुम तो बच जाओगे। रस्सी को बांध लिया, गाय भैंस को बांध लिया, कमरे के अंदर छुप गए, तुम तो फिर भी बच जाओगे। वायुमंडल खत्म, वायुमंडल खत्म तो पेड़ पौधे खत्म, तुम खत्म, पक्षी खत्म। पक्षी कहां से उड़ेंगे? पक्षी के लिए वायु तो होगी नहीं, तो पक्षी उड़ेंगे कैसे? सब पक्षी नीचे गिरेंगे, उसको कुत्ते खा जाएंगे। हमें कुत्ता सांस ले लेगा पहले, वही बहुत बड़ी बात है। वो बेचारा सांस कहां से लेगा? बेचारे को सांस लेने के लिए बात कोई नहीं है। हो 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 हाँ, बहुत अच्छे। इस क्लास की पी डी एफ के लिए डाउनलोड, क्या आपको बताया नहीं है क्या? ये डाउनलोड टिकर चल रहा है, एप्लीकेशन पर पूरी क्लास की पी डी एफ मिलेगी, पी डी एफ गैलेक्सी एक्सेस की एप्लीकेशन पर, है ना। और उम्मीद करता हूं तुम्हारे को मेरी बातें और सब कुछ समझ में भी आ रहा होगा और पसंद भी आ रहा होगा। बहुत आराम से शांतिपूर्वक तरीके से पढ़ाई करेंगे। उम्मीद करता हूं आज की क्लास समझ में आई होगी। और मैं क्या कर रहा हूं, मैं फिर आऊंगा, जरूर आऊंगा, लेकिन कल नहीं, मैं आऊंगा मंडे को। मंडे को कल रविंदर सर मैथमेटिक्स की आठ बजे मैराथन क्लास लेंगे, मैथमेटिक्स की मैराथन क्लास कल आठ बजे, कल आठ बजे, कल आठ बजे। एक ही क्लास में बहुत सारे डाउट्स, बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाएंगे Ravinder sir, the great Ravinder sir. मैं मिलूंगा मंडे को शाम को सात बजे, टाइम सेट करके रखना। और हां, पी डी एफ के लिए डाउनलोड कर लो ये गैलेक्सी एक्सेस की एप्लीकेशन, गूगल प्ले पे मिलेगी। और कहां से डाउनलोड करोगे?
नमस्कार, मैं फिर आऊंगा।